श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कल आषाढ़ मास की मासिक शिवरात्रि है, यानी कि शुक्रवार के दिन मासिक शिवरात्रि है। यदि आपके घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हो, छोटे और बड़े की लड़ाई हो जाती है, छोटे बात नहीं मानते, बड़े बात नहीं मानते हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। और साथ ही साथ आपके घर में यदि किसी भी व्यक्ति को नज़र लग जाती है, बार बार नज़र लग जाती है, तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। साथ ही साथ यदि आपके घर में किसी भी व्यक्ति के ऊपर किसी को भी या आपके घर में सभी को अगर पितृदोष लगा हुआ है तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। बहुत आसान सा उपाय है, मात्र आपको लेना है सात लौंग के, मात्र आपको लेना है सात लौंग। बहुत अचूक उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के अगर अनंत भक्त हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, mashikshivratri जो है वो भगवान शिव को समर्पित होती है और mashikshivratri पर आपको ये उपाय करना है, सात लौंग लेने हैं। देखिए, सात लौंग से क्या होगा कि घर के क्लेश दूर होते हैं। घर में अगर वातावरण खराब चल रहा है तो वो वातावरण शुद्ध होता है, पवित्र होता है। और साथ ही साथ अगर किसी भी काम में अड़चने आती हैं तो लौंग का उपाय आपको करना चाहिए। सात लौंग ले लिए, साथ में लेना है काले तिल के दाने, ग्यारह काले तिल के दाने लेना। काले तिल के दाने का उपाय माघ मास में हम करते आ रहे हैं। देखो, संक्रांति पर भी हमने काले तिल के उपाय करे थे, षटतिला एकादशी पर भी काले तिल के उपाय करे थे। तो इस माघ मास के पवित्र महीने की इस mashikshivratri पर भी आपको काले तिल का उपाय करना चाहिए। काले तिल का उपाय करने से पितृ प्रसन्न होते हैं, पितृ तृप्त होते हैं और पितृ आपके जीवन की समस्याओं को दूर करते हैं। देखो, पितृ दोष से जुड़ी बहुत सारी समस्या होती है। विवाह ढंग से नहीं हो पाता है, विवाह समय पर नहीं हो पाता है, विवाह में कोई ना कोई अड़चने आती रहती हैं, व्यापार ढंग से नहीं चलता, संतान होने में समस्या होती है, संतान अगर हो जाती है तो गलत मार्ग पर चल जाती है। तो ऐसी अगर आपको समस्या है तो भी आपको ये उपाय करना है। तो, तो आपको ग्यारह काले तिल के दाने लेना है और उसके साथ में लेंगे मात्र एक काली मिर्ची। काली मिर्ची आपके ऊपर घर में जितने भी लोग हैं उनके ऊपर अगर नज़र लग जाती है बार बार तो काली मिर्ची दूर करने वाली है। मात्र एक काली मिर्ची, साबुत काली मिर्ची आपको लेना है। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। और एक तांबे के पात्र के अंदर जल लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। हो सके तो प्रदोष काल के समय जाना। प्रदोष काल का समय सूर्यास्त से पैंतालीस मिनट पूर्व शुरू हो जाता है और सूर्यास्त के पैंतालीस मिनट बाद तक रहता है। हो सके तो प्रदोष काल के समय में जाना, नहीं तो आप सुबह से शाम तक जा सकते हैं। देखिए, करना क्या है, सबसे पहले एक तांबे के पात्र के सबसे पहले जल से अभिषेक करना है भगवान शिव का। ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आप जल अर्पित कर दें। अब आप सीधा हाथ रखें, हथेली में आपको रखना है काले तिल, काले तिल के साथ रखना है सात लौंग, सात लौंग के साथ रखना है एक काली मिर्ची। भगवान शिव के सामने आपको ये ले करके बैठ जाना है और आपकी जो भी समस्या है वो बोलना है कि ये सारी समस्या मेरी दूर हो, और उसके बाद आपका नाम और आपकी गोत्र आपको बोलना है। 7 बार नाम और गोत्र बोल करके ये सारी चीज़ें भगवान शिव के ऊपर मासिक शिवरात्रि पर आप अर्पण कर दें, आपके जीवन की सारी समस्या दूर हो जाएगी। बहुत ही आसान सा उपाय है, बस इतना ही उपाय आपको करना है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।